Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ आप लोगों के साथ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो भी R V N L J N exam में कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनको किस किस तरह के डॉक्यूमेंट्स जो है ज्वाइनिंग के टाइम पे अवेलेबल कराने हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट या सर्टिफिकेट उनको बनवा कर लेकर जाने हैं, उन सब के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो R V N L J E electrical exam में जिन भी बच्चों ने डी वी दिया है, जिन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया है, उन सब के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वीडियो, क्योंकि जब ज्वाइनिंग के टाइम पे डॉक्यूमेंट बनाने की टाइम आता है तो उस टाइम पे पता नहीं रहता ये कौन सा डॉक्यूमेंट बनाना है, क्या एफिडेविट बनवाना है या किस तरह का जो भी स्टाम्प पेपर पे एफिडेविट वगैरह बनवाते हैं उसके बारे में। क्योंकि ज्वाइनिंग के बाद में जो रिजल्ट जो आता है फाइनल, उसके बाद में काफ़ी कम टाइम होता है ज्वाइनिंग के लिए, तो उसके लिए पहले से ही आपको प्रिपेयर रहना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लिए। रिजल्ट जल्दी आने वाला है R V N L J E electrical का। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में फाइनल रिजल्ट जो है वो आ जाएगा काफ़ी जल्दी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका जो है मैंने यहाँ पे एक लिया है जिसके अंदर डॉक्यूमेंट जो भी आपको रिक्वायर्ड होते हैं वो सब यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। तो पहले तो हम देखते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट या सर्टिफिकेट आपको लेकर जाने हैं। तो इसमें दे रखा है सबसे पहले अपना certificate marksheet of secondary school exam in which date of birth of the candidate is indicated. ठीक है, ये आपको पता है कि टेंथ की मार्कशीट आपको लेने जानी है डेट ऑफ बर्थ के लिए या बर्थ सर्टिफिकेट के लिए। सेकंड है आपका degree and certificate of all educational and professional higher qualification along with marksheet of all the years and semester. तो आपको सारे सेमेस्टर्स की और फाइनल डिग्री जो है वो और जो भी आपका जिसके अंदर कंसोलिडेट होता है वो सारी आपको लेकर जाने हैं। सर्टिफिकेट जो भी होता है सारे एजुकेशनल मतलब टेंथ और ट्वेल्थ सबके, तो वो सारे आपको रखने हैं अपने साथ में। और नेक्स्ट है आपका certificate of S C S T O B C B C M B C of non creamy layer. तो इस तरह का इसमें क्या दे रखा है, latest issued not more than twelve months prior to the last date prescribed for filling up application. तो आपको जब डीवी कराया है उस टाइम पे आपने बनवा ही लिए होंगे डॉक्यूमेंट्स जो भी आपको लेटेस्ट चाहिए होते हैं, और एस सी एस टी के डॉक्यूमेंट्स जो भी है वो अगर पुराने मतलब एक ही बार बनवाते हैं और वो चलते हैं तो वो भी ठीक है। तो नॉन क्रीमी लेयर जो ओ बी सी ए का है वो सर्टिफिकेट जो है मैक्सिमम थ्री इयर्स के लिए आपका जो है अप्लीकेबल होता है, तो थ्री इयर्स पुराना भी दे सकते हैं इस तरह से। तो ये आपको डीवी के टाइम पे बनाया होगा तो वो लेकर चलना है। अगला दे रखा है फिजिकल हैंडीकेप कैंडिडेट के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट बनाना है आपको जो भी डीवी के टाइम पे दिया होगा। मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है अगर आपकी शादी हो चुकी है, if you are married then you have to take marriage registration certificate, you have to make it available, तो ये लेकर जाना है आपको। इसके अलावा अगर आपका जिस तरह से चाइल्ड्स हैं, अगर आपकी मैरिज हो चुकी है और आपके बच्चे भी हैं तो उनका भी आपको एक सर्टिफिकेट लेकर जाना है कि कितने बच्चे हैं, ये सब के बारे में जो एफिडेविट आपने बनवाया होगा वो। अगला दे रखा है in case of a widow death certificate of husband is required. Next है in case of divorce decree or certificate issued by the court granting divorce. अगर डिवोर्सी हैं आप तो आपको जो सर्टिफिकेट दिया जाता है कोर्ट के द्वारा वो आपको लेकर जाना है। अगला दे रखा है in case of married an affidavit clearly indicating name and date of birth of all children, जो अभी मैंने बताया है कि आपको बच्चों के लिए भी सर्टिफिकेट बनाना है, including adopted and step children और an affidavit of having no children, ठीक है, दोनों केस में लेना है आपको। अगला दे रखा है बोनाफाइड रेजिडेंट सर्टिफिकेट, ये आपने बनवाया होगा डीवी के टाइम पे। अगला है आपका an affidavit on non judicial stamp paper worth R S fifty duly attested by notary public that no criminal case is pending against you in any court and you have not been convicted in any criminal case. If you have been convicted or any criminal case is pending against you, the details should be mentioned in the affidavit accordingly. तो ये भी आपने डीवी के टाइम पे बनाया होगा, उसमें भी था आपको कि इस तरह का एक क्रिमिनल केसेस के लिए आपको एफिडेविट बनवाना है। अगला दे रखा है आपका employment certificate if existing employee of, अगर आप किसी भी स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, जिस भी पीएसयू कोई भी इंस्टीट्यूट के एम्प्लॉय हैं तो आपको एक एनओसी जो है वो प्रोवाइड कराना होता है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो भी आपका एम्प्लॉयर है वहाँ से लेना है और वो आपको ज्वाइनिंग के टाइम पे प्रोवाइड कराना है। अगला दे रखा है all other documents as per details given in the advertisement और कॉल लेटर। और उसके बाद है आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, अगर आपको ज़रूरत है उसकी अप्लीकेबल है तब लेना है। इसके अलावा नेक्स्ट है आपको a bond, proforma of the bond enclosed as appendix A on non judicial stamp of R S five hundred issued in the name of candidate. तो ये बॉन्ड क्या है आपका, ये अभी ऊपर अभी देखते हैं। अगला दे रखा है आपका a surety by an employee of central state government P S U on non judicial stamp of R S five hundred, proforma दे रखा है ऊपर। The non judicial stamp is to be purchased in the name of the person who is signing the surety, ये भी अभी डिस्कस करेंगे। इसके बाद है आपका a self attested photocopy of identity certificate of the surety issued by his her department company employer and self attested photocopy of address ID. अगला दे रखा है आपका medical certificate, medical fitness certificate issued from a doctor as per condition number 17। ये मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट जो है आपने डीवी के टाइम पे बनाया होगा वही प्रोवाइड करा देना है जो भी आप बनाते हैं। मेडिकल सर्टिफिकेट अगर नहीं बनाया है उस टाइम पे तो इस टाइम पे बनवाना है आपको। और ये किससे बनवाना होता है आपको, सी एम एच ओ लेवल के ऑफिसर या उससे हायर लेवल के ऑफिसर पे बनवाना है। तो आपके डिस्ट्रिक्ट में जो भी सी एम एच ओ लगता है आप वहाँ से उस हॉस्पिटल से जहाँ बैठते हैं वो वहाँ से बनवा कर सी एम एच ओ से सिग्नेचर उससे करवाने होते हैं। ये छोटे हॉस्पिटल से नहीं चलता है, उसके अंदर क्लियरली मेंशनड है, वो अभी देखते हैं। अगला दे रखा आपको verification report issued from superintendent of police as per condition number eighteen. एक आपको पुलिस वेरिफिकेशन भी कराना होता है, तो वो भी आपको कराना है। वो आपको क्या करना है, आपके पुलिस स्टेशन में जाके वहाँ पे उसके लिए अप्लाई कर देना है और इसके बाद एसपी जो होता है आपका डिस्ट्रिक्ट का, वहाँ से सिग्नेचर होके वो आ जाएगा, तो वो आपको अवेलेबल करवाना है। अगला दे रखा है acceptance under own hand writing and उसके बाद क्या करना है आपको, जो भी आपका आएगा कॉल लेटर, उसके अंदर जो लिस्ट होगी आपकी कैंडिडेट्स की जो भी सेलेक्ट हुए जिनको पोस्टिंग दी गई है, उसके नीचे आपको ये सब जो बोल्ड लेटर्स में यहाँ पे लिखा हुआ है वो सब लिखना है नीचे और सिग्नेचर कर देने हैं अपने। इसके अलावा एक दे रखा है an undertaking regarding not smoking not chewing gutkha at per as per appendix C. तो ये भी करना है आपको कि स्मोकिंग नहीं करते, गुटखा वगैरह ये सब नहीं खाते, इसका एक अंडरटेकिंग भी बनाना है। जिस तरह से आपने करेक्ट सर्टिफिकेट बनाया था उसी तरह से इसका भी बन जाएगा एक। तो इसके अलावा आपके जो हैं ये है आपका नॉन जुडिशियल स्टाम्प जो है बॉन्ड बनवाना है आपको, उसका आपको जो है प्रोवाइड करा दिया जाएगा उसी टाइम पे ज्वाइनिंग के जब आपका रिजल्ट आएगा और आप सेलेक्ट हैं तो उस टाइम पे आपको परफॉर्मा दे दिया जाएगा। तो ये परफॉर्मा में फिल करके और ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ के स्टाम्प पेपर पे आपको लगवाना है। और उसके बाद क्या करना है आपको, और ये बॉन्ड किस चीज़ का है, बॉन्ड ये है कि ये ऊपर देखते हैं अभी दे रखा है, बॉन्ड काफ़ी इम्पोर्टेंट है यहाँ पर जो बॉन्ड बनवाते हैं और उसके बाद उसकी क्या वैल्यू है और कब तक वो बॉन्ड रहता है आपका, तो उसके बारे में अभी देख लेते हैं। दे रखा है at the six number point है आपका, at the time of joining duties the above probationer trainees shall have to execute a bomb bond on non judicial stamp of R S five hundred issued in the name of candidate with the specific purpose of executing bond in favour of JVVNL for giving undertaking that he oblique she will not leave his her training service or resign or take up another employment during the period of probation training as well as within 1 year after completion of probation, probation training and also during any other training period as well as after completion of such training within a minimum period of 1 year if such training period is for a period exceeding 3 months but up to 6 months and within 2 years. तो आपको क्या करना है कि बॉन्ड बनवाना है, उसके अंदर लिखी हुई है पूरी लैंग्वेज, वो परफॉर्मा आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा। और ये बॉन्ड बेसिकली किस चीज़ का है, ये ये है कि आप जो है प्रोबेशन का टाइम होता है जो दो साल का, उस टाइम में आप जॉब नहीं छोड़ सकते हैं, रिजाइन नहीं कर सकते हैं, किसी दूसरी जॉब को नहीं ले सकते हैं। और प्रोबेशन ट्रेनिंग ख़त्म होने के बाद एक साल तक भी ऐसी कोई फैसिलिटी आपको प्रोवाइड नहीं कराई जाएगी।
मतलब आपको टोटल थ्री इयर्स के लिए ये है कि थ्री इयर्स के अंदर आपको कोई दूसरा असाइनमेंट जो है नहीं लेना है, कुछ भी एक्सेप्ट करना नहीं है। और अगर आपने ऐसा किया है, वॉयलेशन किया है रूल्स का, तो आपको क्या करना पड़ेगा, he or she will refund to JVVNL all emoluments paid to him oblique her including the expenses incurred by JVVNL on such training along with amount of remuneration salary for notice period subject to maximum of RS one lakh fifty thousand. ठीक है, आपको क्या करना है, जब अगर आप ऐसा कर रहे होते हैं, अगर रिजाइन करते हैं तो आपको ये, आपको जो है JVVNL को रिफंड करना पड़ेगा one lakh fifty thousand rupees. ठीक है, only her by way of travelling और डेली अलाउंस अंडर क्या दे रखा है अंदर, इसके अलावा कुछ नहीं है ये सब। अगर कोई अलाउंस या फिर ट्रेवलिंग जैसे टी ए डी वगैरह अवेलेबल कराया गया है तो उसका इंटरेस्ट लगेगा बारह परसेंट पर एनम के लिए from the date of demand on the date of payment in lump sum. ठीक है, तो ये है आपका तीन साल के अंदर, ये बिल्कुल आपको पढ़ लेना है। अगर आप इसके साथ साथ कोई दूसरा जॉब भी देख रहे हैं, किसी में आपका सिलेक्शन हो गया और आपको लगता है कि आपको वो जॉब मिल जाएगा और वो इससे अच्छा जॉब है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि इसके ऊपर थोड़ा फोकस करें आप, क्योंकि तीन साल के अंदर आप रिजाइन नहीं कर सकते और करेंगे तो ये कंडीशन आपको फुलफिल करनी पड़ेगी। और इसके अंदर क्या है, अगर आप तीन साल के बाद में completion of three years period जो है उसके बाद अगर आपको रिजाइन करना है तो थ्री मंथ्स प्रीयर आपको नोटिस नोटिस देना होगा कि आप ये सब कर रहे हैं, रिजाइन कर रहे हैं, ये ऐसा ऐसा कर रहे हैं। और अगर आपने ऐसा नहीं किया है तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो थ्री मंथ्स का पीरियड होता है उस पीरियड की जो सैलरी आपको दी गई है वो आपको वापस लौटानी पड़ जाएगी। और उसके बाद क्या करना है, जब आप ये बॉन्ड बनाएँगे तो उसके ऊपर एक श्योरिटी भी करवानी है। आपका कोई भी, जैसे आपके मान लो कि रिश्तेदार है उससे, जैसे जो आपका रिलेटिव नहीं है लेकिन आपको जानता है, इस तरह से किसी भी, या फिर आपका रिलेटिव भी हो सकता है, कोई भी government job, central state employee या फिर पब्लिक पीएसयू एम्प्लॉई या जो भी है जिनकी पे मैट्रिक्स लेवल टेन है या फिर उससे ऊपर है, उस आदमी से आपको श्योरिटी लेनी है। आदमी औरत कोई भी हो सकता है, जो बॉन्ड आप बनवा रहे हैं उसके ऊपर आपको उनसे श्योरिटी लेनी है, उस पर नीचे दिया हुआ है उसका परफॉर्मा भी, और वो मेंशन करेंगे, अपना आईडी कार्ड भी लगाएँगे जिस ऑफिस में काम करते हैं, जिस भी डिपार्टमेंट में जॉब करते हैं। और उसके बाद जब वो वहाँ पे श्योरिटी प्रोवाइड कराएँगे, सिग्नेचर करेंगे, तो उनके सिग्नेचर को भी आपको उनके एम्प्लॉयर से वेरीफाई करवाना पड़ेगा। तो नीचे आप देख सकते हैं कि एक परफॉर्मा दिया रहेगा आपको, जैसे ये एक दिया है बॉन्ड बनवाना है, फाइव हंड्रेड के स्टाम्प पेपर पे ये सब छपवा लेना है, आपको अपनी डिटेल्स फिल कर लेनी है, उसके अंदर पढ़ लेना है क्या क्या है। उसके बाद क्या है यहाँ पे साइन कराने हैं उस आदमी से, जैसे signed and delivered by the above bonded person, तो आपको ये करना है। और फिर जैसे आपके साइन करने हैं, यहाँ पे विटनेस विटनेस डाल देने, कोई भी दो विटनेस आप डाल सकते हैं। उसके बाद ये है आपका कि जो श्योरिटी प्रोवाइड करा रहा है उस इंसान से फिल कराना है कि ये उस उसका डिटेल आ जाएगा कौन सा पे लेवल पे है, और उसके बाद वो अपनी श्योरिटी प्रोवाइड कराएगा। यहाँ पे क्या करना है, सिग्नेचर शुड बी वेरीफाइड, यहाँ पे वो अपने सिग्नेचर करेंगे, signature of surety with rubber stamp of designation office. उसके बाद जो उनके सिग्नेचर हैं उसको भी वेरीफाई करेंगे उनके एम्प्लॉयर, तो वो यहाँ पे वेरीफाई करेंगे जो आपको लेफ्ट साइड में दिया हुआ है, signature should be verified by the controlling officer of surety with rubber stamp of designation office. तो आप किसी भी अपने उससे करवा रहे हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय से, गवर्नमेंट जो भी आपका एम्प्लॉय है उससे अगर आप श्योरिटी करा रहे हैं लेवल टेन या उससे अबो वाले इंसान से, तो उसका एम्प्लॉयर जो है उससे भी आपको वेरीफाई कराना पड़ेगा। यहाँ पे सिग्नेचर विद स्टाम्प कराना है। और उसके बाद यहाँ पे विटनेस कोई भी डाल सकते हैं आप अपना, उस पर कोई भी ज़्यादा फोकस नहीं है। और ये आपका है गुटखा वाला, ये भी दे दिया जाएगा कि मैं कोई धूम्रपान वगैरह नहीं करता हूँ ये सब, ठीक है। ये आपकी पुलिस वेरिफिकेशन का भी आपको परफॉर्मा प्रोवाइड करा दिया जाएगा जिसके अंदर ये सब है, या फिर वो खुद ही दे देते हैं पुलिस वेरिफिकेशन के लिए, तो थाने जो भी आप पुलिस स्टेशन लगता है वहाँ से एस एच ओ। इसके अलावा आपको मेडिकल सर्टिफिकेट है वो बनवाना है, उसके लिए भी कंडीशन है कि आप सी एम एच ओ या उससे हायर लेवल के, जैसे ये दे रखा है appointment is subject to medical fitness of the candidate, point number seventeen. At the time of reporting for joining duty, probationer trainees will have to produce a medical certificate of fitness from a doctor authorized by the state government not below the rank of CMHO oblique PMO of the district superintendent of hospital associated with the government medical college, failing which the appointment order shall automatically stand cancelled without any notice or information। ठीक है, तो ये कराना आपको। करेक्ट सर्टिफिकेट जो है वो आपको पुलिस वेरिफिकेशन है हो ही गया है। इसके अलावा क्या है आपको ये सब दे रखी है कंडीशन की कोई भी डेप्यूटेशन जो है प्रोबेशन के टाइम में आपको नहीं कराया जाएगा, या फिर कोई भी जैसे आपको जो है टोटल कैजुअल लीव सीएल मिलेंगे पंद्रह दिन की पूरे साल में, और इसके अलावा नहीं मिलेगा। अगर आपका जिस टाइम पे जो रिक्रूटमेंट ज्वाइनिंग हो रही है वहाँ से जो पंद्रह डेज है वो ईयर के हिसाब से डिवाइड कर लिए जाएंगे मंथली। इसके अलावा है क्या दे रखा है, अकोमोडेशन तो वैसे मिलता ही नहीं है क्योंकि इतना वेटिंग में रहता है, सब अवेलेबल है नहीं कुछ भी। अगर आपका प्लांट के पास प्लांट में हो रहा है तो वहाँ पे फिर भी आपको मिल जाता है अकोमोडेशन। और आपको एक ग्रुप इंश्योरेंस वगैरह ये सब आप जब ज्वाइन कर लेंगे वहाँ पे फिल करवा देंगे आपसे। एक आपको सीपीएफ अकाउंट के लिए करना है, ये सब भी आप ज्वाइन करेंगे तो ऑफिस वाले अपने आप करा देंगे ये सब। इसके अलावा कुछ नहीं बचा है अभी।
ठीक है, इसके अलावा मेडिक्लेम पॉलिसी वगैरह ये सब अभी आर जी एच एस चल रहा है तो आर जी एच एस अपने आप बन जाएगा आपका जब आप ज्वाइन कर लेंगे। और आपको कोई भी प्रोबेशन टाइम में कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ फिक्स पे मिलेगा। इसके अलावा कोई टी ए डी ए या फिर कुछ भी नहीं मिलेगा, एच आर ए वगैरह ये सब नहीं मिलेगा। और अगर आपने बीटेक में, वैसे तो सबने कंप्यूटर पढ़ा ही होगा क्योंकि अपने जो है आता है एक ओ पी पी एस या O double O P S करके एक सब्जेक्ट आता है, एक कंप्यूटर का और भी सब्जेक्ट आता है जिसके अंदर लैंग्वेज वगैरह अपन पढ़ते हैं, अभी ध्यान नहीं आ रहा मुझे, तो वो सारे सब्जेक्ट आपने पढ़े हैं। लेकिन अगर ऐसा हो, मुझे लगता नहीं है कि होगा, लेकिन अगर फिर भी अगर कंप्यूटर का कोई सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में नहीं था तो भी आपको जो है एक कंप्यूटर सर्टिफिकेट या कंप्यूटर डिप्लोमा जो है आपको करना पड़ेगा। ऐसा ऐसा एक कंडीशन होती है इसमें। और इसके अलावा कुछ नहीं है। ये दे है प्रोबेशन टाइम में कुछ भी हो सकता है आपके साथ, आपकी सर्विस टर्मिनेट कर दी जाती है बिना किसी नोटिस के अगर कुछ होता है तो, इस तरह का ये है। लेकिन ऐसा नॉर्मली होता नहीं है अगर आप कुछ गलत करते नहीं है तो। तो ये हो गया आपका टोटल जितने भी सर्टिफिकेट्स आपको बनवाने हैं, जो भी आपको करवाना है वो सारे मैंने यहाँ पे बता दिए हैं। अगर किसी को डाउट हो इसमें तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या तो इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं इलेक्ट्रिक क्लासेस में, या फिर टेलीग्राम पे भी पूछ सकते हैं, electric classes by Suman Chaudhary group है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे डिस्कस कर ली हैं आपके साथ, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब ज्वाइनिंग अपनी आ जाती है तो उस टाइम पे अपन को समझ में नहीं आता कि कौन सा सर्टिफिकेट बनाना है, कैसे बनाना है, तो ये सब पहले ही पता होना चाहिए। जब आप श्योर हैं कि आपका हो ही जाएगा तो फिर किस बात की देर है। तो चलिए, अगर ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बने रहे चैनल के साथ। Thank you so much and have a nice day.